चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछले लेक्चर में हमने देखा आपका interleukin 1, 6, tumour necrosis factor alpha, interleukin 8 और इंटरल्यूकिन 12। अब हम देखते हैं नेक्स्ट जो हमारे इंपॉर्टेंट cytokines रह गए हैं वो कौन कौन से हैं, और पीछे वाले सारे कैसे सिक्रीट हो रहे थे आपके मैक्रोफेज से। अब हम देखेंगे सेक्रेटेड बाय T cells, जो T cells से सिक्रीट होते हैं वो कौन कौन से हैं। interleukin 2 क्या कहता है? Stimulates growth of helper T cells, cytotoxic T cells and regulatory T cells and natural killer cells. वो कहते हैं उनकी ग्रोथ को स्टिमुलेट करता है, उनको प्रोलिफरेट कराता है। कौन बताएगा इसके पीछे कंसेप्ट? याद करें जरा कि आपका जो interleukin 2 है ये आपके जितने भी सेल्स हैं, helper T cells हैं यानी सी डी फोर है या C D eight cytotoxic cell है, regulatory T cells है या फिर नेचुरल किलर सेल्स है, उनकी स्टिमुलेशन कराता है, ग्रोथ कराता है, प्रोलिफरेशन कराता है interleukin 2। याद करें मैंने कहा था इंटरेस्टिंग सी बात है एक
सेकंड सिग्नल आता है
ना, याद करें जरा, ये यहाँ से पैथोजन आया था मैक्रोफेज के पास, MHC class let's suppose that 1 कर लें, और नीचे आपका क्या था, एमएससी क्लास 2 कर लें, एमएससी क्लास 2, तो यहाँ पे टीसीआर था, यहाँ पे सीडी फिर 4 होगा, तो सी डी फोर जाएगा।
हाँ हाँ दोबारा रिलीज होता है और फिर जाकर ट्वेल्व जाएगा।
अगर सेकंड सिग्नल आता है आपका interleukin 12 आता है तो आपका ये क्या बनेगा, टी helper सेल 1 में हो जाएगा। तो ये जब एक्टिव होता था ये क्या सिक्रेट करता था, interleukin 2। और मैंने कहा था इंटरेस्टिंग है कि interleukin 2 दोबारा इसी के ऊपर एक्ट करता है, याद आ गया है, हैं? और दोबारा इसी पे एक्ट करके इसी क्या कराता था, प्रोलिफरेशन, ग्रोथ कराता था कि आप अपनी आर्मी बढ़ा लो, ठीक है, अपनी आर्मी को तादाद को इंक्रीज कर लो। तो ये उसकी क्या करा रहा है, ग्रोथ नहीं करा रहा, प्रोलिफरेशन नहीं करा रहा, तो ये सब की प्रोलिफरेशन कराता है। यानी कौन कौन से आपके helper सेल हो, भले helper सेल 1 हो, helper सेल 2 हो, helper सेल 17 हो, या फिर आपके टी रेगुलेटरी सेल्स हो, सब की, यानी सी डी फोर जितने भी हैं तमाम की कराएगा। और cytotoxic सेल्स कौन से होते हैं, सी डी एट cytotoxic होते हैं ना, उनकी कराएगा। और आपके नेचुरल किलर सेल्स की भी ये क्या कराता होता है, इसी तरह ग्रोथ कराता होता है। ये कंसेप्ट आपको आता था, आता था ना, रिपीट करने की है जरूरत? चीजें आपको याद है, चीजें आपको याद है, बस थोड़ी थोड़ी इनकी रिवीजन करते जाएंगे तो इंशाल्लाह कल जब हम रिवीजन करेंगे ना वो मजा आ जाएगा इंशाल्लाह। और कल कोशिश करें कि कोई भी क्लास मिस ना करें, क्योंकि हमने जो फर्स्ट हाफ किया है सबकी रिवीजन करेंगे कल वाली क्लास, और परसों वाली क्लास आपकी इंपॉर्टेंट है। परसों हम टेस्ट लेंगे उसमें एमसीक्यूज में, तो जो बच्चे यूट्यूब पे भी वीडियोस ले रहे हैं या फिर यहाँ पर ले रहे हैं वो यहाँ पर लाजमी है ताकि एमसीक्यूज की प्रैक्टिस हो जाए, क्योंकि यूट्यूब पे तो अब मैं नहीं पेपर करा सकता कि ये, ये ले हार्ड कॉपी आप वहाँ पे मुझे
वैसे कर सकते हैं इसी पे पे चला के ना लगाया
नहीं मैं वो नहीं करूंगा क्योंकि कल कोशिश है, पहले आप खुद सॉल्व करेंगे ना, फिर बाद में मैं आपको जो सॉल्व हो जाएंगे फिर उनकी मैं क्या करा दूंगा, रिवीजन करा दूंगा मैं एक बार कि क्या कहता है। Interleukin 3, interleukin 3 क्या होता है? अच्छा, interleukin 3 का ये काम होता है कि आपका interleukin 3 जो आपके बोन मैरो में जो स्टेम सेल्स हैं, किसमें, ये आपका बोन मैरो में जो स्टेम सेल्स पड़े हुए थे, स्टेम सेल्स का काम क्या होता है कि आपके व्हाइट ब्लड सेल्स बनाना, यानी इम्यून सेल्स बनाना। ये जो बोन मैरो में स्टेम सेल्स हैं इनका काम है व्हाइट ब्लड सेल्स बनाना। Interleukin 3 क्या करता है, आपके इन बोन सेल्स को बढ़ा देता है। जब बोन सेल्स बढ़ेंगे तो व्हाइट ब्लड सेल्स की प्रोडक्शन भी बढ़ेगी, तो आपके जो लिम्फोसाइट्स होते हैं, व्हाइट ब्लड सेल्स होते हैं, वो क्या हो जाते हैं, तादाद में बढ़ जाते हैं। क्यों? क्योंकि जब इन्फेक्शन हो गया है तो हमें ज्यादा लिम्फोसाइट्स की नीड है ना, टी लिम्फोसाइट्स, बी लिम्फोसाइट्स, उनकी नीड हमें ज्यादा है, तो ये ज्यादा एक्टिव होंगे तो ये ज्यादा बनाएंगे, तो वो इस तरह ज्यादा बनते होते हैं। अच्छा, ये बेसिकली होता है आपका जी एम, ये यहां पर भी लिखा होगा मेरे ख्याल में, हाँ ये लिखा हुआ है G M C S F. G M से होता है ग्रेनुलोसाइट, एम से होता है मैक्रोफेज, सी से होता है कॉलोनी, हाँ कॉलोनी, और एस से होता है, एस एफ से होता है स्टिमुलेटिंग फैक्टर। ग्रेनुलोसाइट में क्या क्या आते हैं याद करें जरा, ग्रेनुलो व्हाइट ब्लड सेल्स की टाइप, बेसोफिल, एसिनोफिल और न्यूट्रोफिल्स, ये तीन ग्रेनुलोसाइट्स होते हैं। उनकी तादाद को बढ़ा देगा, मैक्रोफेज यानी मोनोसाइट्स को बढ़ा देगा, और ये कॉलोनी स्टिमुलेटिंग फैक्टर्स होते हैं, यानी स्टिमुलेट करते हैं उनकी प्रोडक्शन को, क्या करते हैं, स्टिमुलेट। तो कैसे करते हैं, आपके स्टेम सेल्स को बढ़ा देंगे, उनकी प्रोडक्शन बढ़ेगी तो व्हाइट ब्लड सेल्स, लिम्फोसाइट्स बढ़ जाएंगे, तो जहां पे इन्फेक्शन हो रहा है तो इस तरह इनकी तादाद बढ़ जाती है। मैं देख लूं कोई चीज इसमें रहना चाहिए, वैसे आसान सा था। ये, ये समझ आ गया है? इसको मैं रिपीट करूं इस बात को, इस बात को एक, चलो एक बार रिपीट, एक बार रिपीट कर देता हूं। शर्माया ना करें, शर्माया ना करें, छोटी छोटी बात भी पूछ लिया करें, कोई बात नहीं, आप लोग यहाँ पर सीखने के लिए आए हैं कि बोन मैरो में ये क्या, ये होते क्या है बेसिकली आपके GM-CSF यानी granulocytes, macrophage, colony stimulating factors होते हैं। ये क्या करते हैं, आपके स्टेम सेल्स की प्रोडक्शन को इंक्रीज करते हैं, उनको ज्यादा स्टिमुलेट करते हैं। प्रोडक्शन मतलब उनको स्टिमुलेट करते हैं कि आप ज्यादा व्हाइट ब्लड सेल्स बनाएं, लिम्फोसाइट्स बनाएं, ताकि जो इन्फेक्शन हुआ हुआ है वहां पर हम बाहर जो है ना हमें ज्यादा लिम्फोसाइट्स की नीड है, तो इस तरह ज्यादा लिम्फोसाइट्स बनते हैं। आगे समझ, ये उनकी तरह का काम करते हैं, G M C, G M C S F जैसे काम करते हैं ना, ये आपका केमिकल होता है, बिल्कुल उसी तरह काम करते हैं। Supports growth and differentiation of bone marrow stem cells, इसके पीछे इस कंसेप्ट क्या होता है मैंने समझा दिया है। और functions like G M C F, C C F की तरह काम करते हैं, समझ आ गया। Interferon gamma, interferon gamma secreted by natural killer cells and T cells in response to the antigen or interleukin 12 from macrophages, stimulates macrophage to kill phagocytosed pathogen and also activates natural killer cells to kill virus infected cells, increase MHC expression and antigen presentation by all cells, activates macrophages to induce granuloma formation. इसके पीछे क्या कंसेप्ट लिखा हुआ है?
हम्म,
ये हमारे जो मैक्रोफेज
ओ भाई पिछली बात है, सिंपल से उसने सारी बात को आगे पीछे करके उसने रिपीट किया है कि पैथोजन आएगा, मैक्रोफेज को एक्टिव करेगा, एमएचसी क्लास इसके ऊपर रिप्रेजेंट होगी, टी सेल एक्टिव हो जाएगा, टी सेल से टी helper सेल 1। अब यहाँ पर हम क्या पढ़ रहे हैं? इंटरफेरॉन गैमा। अच्छा, टी helper सेल 1 बनेगा अगर यहाँ से इंटरल्यूकिन 12 होगा तो। टी helper सेल 1 क्या सिक्रेट करता था? इंटरफेरॉन, इंटरफेरॉन गैमा। आपका इंटरफेरॉन गैमा किसके पास जाता था? मैक्रोफेज को किस में? एपिथेलियल में। एपिथेलियल आपकी टीबी के गिर्द क्या बना लेते थे? वाला। फिर यही किसको बुलाता था? Epithelial cells tumour necrosis factor जो है ना रिलीज करता था, ये जाता था आपके सी डी एट के पास और सी डी एट पॉजिटिव को ले आता था, वो इसके गिर्द क्या कर लेते थे? कॉलर बना लेते थे। तो इस तरह क्या बन जाता था? ग्रैनुलोमा बन जाता था। ये सिंपल सी बात उसने यहाँ पर आगे पीछे करके सारी रिपीट की है। ये देखें, ये देखें कि कैसे उसने रिपीट किया इस बात को। ये देखें, वो कहता है सिक्रेटेड बाय, अच्छा एक second, secreted by natural killer cells, और ये नेचुरल किलर सेल से भी सिक्रेट होता है, ठीक है, और नेचुरल किलर सेल से सिक्रेट होके वो भी उसी की, नेचुरल किलर सेल्स कौन से सेल्स को मारते थे? चलिए इसको हम देखते हैं, पहले ये T cells की रीडिंग कर लें। T cells in response to antigen और इंटरल्यूकिन 12, ये यानी इंटरल्यूकिन 12 बनेगा ये वाला, ठीक है, तो आपका ये सारा प्रोसेस होगा। फ्रॉम macrophages, मैक्रोफेज से आता था ना ये, stimulates macrophages to kill phagocytosed pathogens, ये इसको छोड़ दे, increase MHC expression and antigen presentation by all cells, activates macrophages to induce granuloma formation. Simple सी उसमें सारी वही बात लिखी हुई है ना। अब यहाँ पर उसने क्या लिखा है कि आपके नेचुरल किलर सेल्स का वाला दिया है कि secreted by natural killer cell से भी होता है, also activates natural killer cells, फिर नेचुरल किलर सेल्स को एक्टिवेट करता है एंड किल्स द
वो C D C D eight से सिक्रीट होकर जाके अंदर फॉर्म वो होल्स बनाता है।
virus cell. हाँ नहीं, यहाँ पे ये कंसेप्ट लिखा हुआ है, आप याद करें कि जो, अ, अ, कैंसर सेल्स और जो ट्यूमर सेल्स थे वो किससे मरते थे? टी helper सेल 8 से मरते थे, सॉरी helper सेल नहीं होते, cytotoxic सी डी एट से मरते थे। लेकिन अगर वो वहां से ना मरे, एमएचसी क्लास को शो बाज दफा नहीं होने देते, तो फिर उनको कौन मारता था? याद करें नेचुरल किलर सेल मारता था। और नेचुरल किलर सेल्स ये सिक्रेट करेगा इंटरफेरॉन गैमा, और इसकी मदद से उसकी या तो साइटोटॉक्सिसिटी करा देगा, तो ये इस तरह मारता है नेचुरल किलर सेल। ये कंसेप्ट समझ आया कि मैं इसको डीप में दोहराऊं? समझ आ गया ये कंसेप्ट? नहीं समझ आया, नहीं समझ आया। नेचुरल किलर सेल्स की तरफ जाते हैं। ये देखिए, हमने कहा था कि कहाँ पे गया कि induced when exposed to non-specific activation signal on target cells or to absence of MHC class 1। क्या हमने कहा था बाज दफा जो कैंसर सेल्स होते हैं ना, कैंसर सेल्स, ये एमएचसी क्लास 1 को शो नहीं होने देते। एमएचसी क्लास 1 नहीं होगी तो सी डी एट एक्टिव होगा नहीं, तो सी डी एट क्या परफोरेंस क्रिएट करके इसकी किलिंग करेगा? नहीं करता। तो ये एक और तरीके से मरते थे। किस तरीके से मरते थे?
इसके जरिए कि यहाँ पे आपकी एंटीबॉडी आके लगती थी, इसके जरिए आके जुड़ती थी, तो यहाँ पे आपका नेचुरल किलर सेल आके इसके साथ जुड़ता था, इसके साथ इंटरेक्ट करता था, तो नेचुरल किलर सेल एक्टिव होता था, फिर इनकी क्या करता था, किलिंग करता था। तो अब अब समझ आ गई ये चीज, रिपीट हो गई है, पहले हमने पढ़ा हुआ है इसको। तो इसमें ये जो है ना ये सारा प्रोसेस होता है। कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया ये, तो ये क्या होता है, ये नेचुरल किलर सेल से सिक्रीट होता है और एक्टिवेट करता है natural killer cells to kill the virus infected cells या फिर कैंसर सेल को। ठीक है, समझ आ गया। इंटरल्यूकिन 4, फोर जी ई, सिर्फ वही बात लिखी होगी बस, और कुछ भी नहीं लिखा होगा। Induces differentiation of T cells into T helper cell 2, T helper cell 2 से सिक्रीट होता था ना, हाँ, 24/7। Promotes growth of B cells, enhances class switching to IgE and IgG में। उसके बाद interleukin 5 promotes growth and differentiation of B cells, enhances class switching to IgA, stimulates growth and differentiation of eosinophils। ये eosinophils की ग्रोथ और उसको भी बढ़ाता है, जहां पे वो पैरासाइट्स के ऊपर जाके फिर बैठते हैं और उसकी क्या करते हैं, किलिंग करते हैं। तो ये eosinophils को भी क्या करता होता है, स्टिमुलेट करता होता है और उसकी क्या करता होता है, differentiation ये भी वहां पर करता होता है। अगला क्या है हमारे पास, interleukin 10। यहां तक कोई क्वेश्चन है? ये सिंपल सी बात थी interleukin 5 और 4 वाली, समझ आ गई है ना? उफ अल्लाह। नेक्स्ट है interleukin 10, attenuates inflammatory response, decrease expression of MHC class 2, T helper cell 1 cytokines, inhibits activated macrophages and dendritic cells, uh, also secreted by regulatory T cells। अच्छा क्या होता है, दो होते हैं। Attenuates का मतलब होता है एंड अप करना, खत्म करना, किसी चीज को फिनिश करना। एक होता है आपका ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा और interleukin 10। आपने अभी तक जितने भी cytokines पढ़े हैं सारे क्या करा रहे थे, इन्फ्लेमेशन करा रहे थे। लेकिन याद रख ले, ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा और interleukin 10 ये दो cytokines हैं जो इन्फ्लेमेशन कराने की बजाय इन्फ्लेमेशन को खत्म करते हैं, एंड अप करते हैं। और इन्फ्लेमेशन को एंड अप कैसे करेंगे कि आपके न्यूट्रोफिल्स को काम नहीं करने देंगे, macrophages को काम नहीं करने देंगे, उनको इनएक्टिवेट करते जाएंगे। जो भी बने उनको क्या करते जाएंगे, इनएक्टिवेट। T cells को इनएक्टिवेट, बी सेल्स को, मतलब सबको इनएक्टिवेट करेंगे, डेंड्राइटिक सेल्स को, सबको। Inhibits activation of macrophages, dendritic cells, यानी तमाम सेल्स को। और एमएचसी क्लास 2 को भी एक्सप्रेस नहीं होने देते, और टी helper सेल 1 भी नहीं बनने देते, टी helper सेल 2 भी नहीं बन, मतलब हर चीज को क्या करेंगे, कम कर देंगे और चीजें कम हो जाएंगी। अच्छा यहाँ पर मतलब interleukin 10 और transforming growth factor beta immune response को एटोनिएट करते हैं, खत्म करते हैं। सिंपल सी बात।
T regulatory cells.
एक्टिवेट करते हैं।
टी रेगुलेटरी सेल्स को आपसे हमने पढ़ा था ना टी रेगुलेटरी सेल से ट्रांसफॉर्मिंग ग्रोथ फैक्टर बीटा और interleukin 10 रिलीज हो रहा था, याद है कि T regulatory cell transforming growth factor beta और interleukin 10, और टी रेगुलेटरी सेल का काम क्या था? इन्फ्लेमेशन को रोकना, कम करना। तो इस तरह वो रोकते होते हैं। समझ आ गया ये? तो आई होप सो दैट का आंसर था। अच्छा ये चीज याद कर लें, हम कहते हैं कि also secreted by T regulatory cells, वैसे बेसिकली ये किन से रिलीज हो रहे हैं? टी helper सेल 2 से, लेकिन आल्सो टी रेगुलेटरी सेल से भी एक और भी था यहां पर आल्सो, चलें आप उसको देख लीजिएगा जहां आपको मिले। आल्सो का मतलब है कि ये दो चीजों से रिलीज हो रहा है। आपने यहां पर मुझे याद नहीं दिलाया, ये चीज मैंने छोड़ दी थी, मुझे अभी याद आ गई है। Inhibits differentiation of T helper cell 2, ये interferon gamma कैसे रिलीज होता है? टी helper सेल 1 से। और इसका दूसरा काम होता है कि ये अपने दुश्मन टी helper सेल 2 की differentiation को भी क्या कराता है? कम कराता है, कि आप उसकी differentiation कम हो, वो कम बने, टी helper सेल कम, टी helper सेल 2 कम बने। रिलीज कैसे होता है? टी helper सेल 1 से, रोकता किसको है? टी helper सेल 2 को। बस थोड़ा सा रह गया है। ये रिस्पिरेटरी बस्ट हम जो है ना नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, थोड़ा डिटेल में है। अभी हम पढ़ रहे हैं interferons, कि interferons क्या होते हैं। छोटा सा है, बस छोटा सा है, 10 से 15 मिनट लगेंगे, ठीक है, इतना मिनट लगेंगे, मैं कह रहा हूँ 10 से 15 मिनट।
ज़्यादा लगे ज़्यादा है।
हम्म, 10 से 15 मिनट ज्यादा है?
मैं तो कह रहा था दस मिनट लगेंगे।
हाँ सिर्फ 10 मिनट लगेंगे इंशाल्लाह, नहीं लेंगे आपका ज्यादा टाइम हम लोग। अच्छा इसमें क्या होता है? इसमें आपका ये, इसको इन्फेक्ट किया है वायरस ने। किसने? वायरस ने। जब वायरस इन्फेक्ट करता है तो वायरस अंदर जाकर क्या करता है कि इसकी मशीनरी को संभाल लेता है और अपने आरएनए और अपने डीएनए बनाना शुरू कर देता है और साथ में अपनी प्रोटीन्स बनाना शुरू कर देता है। ऐसे करता है ना ये ये अपनी चीजों में लग जाता है कि अपनी चीजें बनाना शुरू कर देता है। तो जैसे ही ये सेल वायरस से इन्फेक्ट होगा तो नेचुरली एक प्रोसेस होगा। क्या प्रोसेस होगा कि आपका यही viral infected cell interferon alpha और interferon beta रिलीज करेगा। क्या रिलीज करेगा? interferon alpha और interferon beta. अब यहां से interferon alpha और बीटा रिलीज होंगे और ये जो उनके हमसाया सेल पड़े होंगे, नॉर्मल लोकल सेल जो कि नॉर्मल सेल पड़े हुए हैं, उनको कहेंगे कि आपकी जो प्रोटीन फॉर्मेशन है, जो प्रोटीन की प्रोडक्शन है, उसको डाउन रेगुलेट कर लो, यानी उसकी प्रोडक्शन को क्या कर दो, कम कर दो, प्रोटीन्स बनाना कम कर दो। क्यों? क्योंकि वायरस आया हुआ है, वो आपके सेल के ऊपर भी आके अंदर दाखिल होकर अपनी की प्रोटीन्स जो बन रही है उससे अपने आरएनए, डीएनए और अपनी क्या बना लेगा, प्रोटीन्स बना लेगा। जब सेल में प्रोटीन्स ही नहीं बन रही होंगी तो वायरस भले आ जाए, वो प्रोटीन्स बन ही नहीं रही तो वो अपनी प्रोटीन्स नहीं बना पाएगा। जब उसकी अपनी प्रोटीन्स नहीं बनेगी तो वो इस सेल को इफेक्ट नहीं करेगा। तो इस तरह ये उसको बचा लेते हैं। सिंपल सा था कि वायरस जब आता है मशीनरी को संभाल लेता है और मशीनरी संभालने के बाद अपने आरएनए, डीएनए और प्रोटीन बनाना शुरू कर देता है। तो आपका यही वायरस वाला सेल क्या कहेगा कि मैं तो यहाँ पे ये नहीं होता कि हम तो डूबे सनम आपको भी ले डूबेंगे, ऐसा प्रोसेस नहीं है। वो कहते हैं कि हम तो डूबे हैं, मैं अपने साथी को बचा लूं। फिर ये क्या करता है, इंटरफेरॉन अल्फा और इंटरफेरॉन बीटा जो कि इसकी प्रोटीन की डाउन रेगुलेशन कर लेता है, ठीक है, ताकि जब भी इसको वायरस इन्फेक्ट करे तो वायरस अपनी प्रोटीन्स ना बनाए, तो वायरस की प्रोटीन्स नहीं बनेगी तो वायरस इन्फेक्ट नहीं कर सकेगा। समझ आ गई चीज? आई होप आपको समझ आ गई कि देखूं मैं कोई चीज रह तो नहीं गई। अच्छा, इसके अलावा इसके अलावा क्या करता है, यहां पर ये एमएचसी क्लास टू को शो करेगा अपने ही ऊपर। एक काम इसने ये वाला किया सारा, और दूसरा काम क्या करेगा, जो सेल वायरस से इन्फेक्ट हुआ है उसी के ऊपर एमएचसी क्लास वन शो करा देगा। जब एमएचसी क्लास वन शो होगी तो कौन सा टी सेल एक्टिव होगा, सीडी एट एक्टिव हो जाएगा। ए आठ को याद रखें, बस आठ हमने पूरा करना है। सी डी एट एक्टिव होता है तो सी डी एट एक्टिव क्या सिक्रीट करता था, परफोरिन्स, परफोरिन्स और ग्रेनजाइम्स। ये जाके इसकी क्या कर देते थे, एपेप्टोसिस कर देते थे। तो जो वायरल इन्फेक्टेड सेल था उसकी क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है, तो उसकी किलिंग हो जाती है। तो वायरल इन्फेक्टेड सेल दो काम करता है। पहला काम क्या करता है, ये इंटरफेरॉन अल्फा और बीटा सिक्रीट करता है ताकि मैं दूसरे सेल्स को डैमेज होने से बचा सकूं। और दूसरा काम ये एमएचसी क्लास वन रिप्रेजेंट कराता है ताकि सी डी एट एक्टिव हो और आके मेरी एपोप्टोसिस कराए और मेरे साथ साथ जो वायरस अंदर दाखिल हो चुका है वो भी मर जाए। समझ आ गया है? चलिए हम इसकी रीडिंग करते हैं आपके इंटरफेरॉन अल्फा और बीटा की। और इंटरफेरॉन गैमा क्या काम करता है, इसमें तीसरा लिखा हुआ इंटरफेरॉन गैमा है,
वही macrophages हो जाते हैं फीवर करवाते हैं।
ये ये इंटरफेरॉन गैमा वही कराएगा। क्या कराएगा, आपके टी हेल्पर सेल वन से सक्रीट होगा और मैक्रोफेज को एपिथेलियल सेल में, और एपिथेलियल सेल से टीबी के गिर्द क्या बना लेंगे, वॉल ऑफ, फिर tumour necrosis factor alpha T cell, यानी ग्रैनुलोमा फॉर्मेशन में ये किरदार अदा करेगा। ठीक है, समझ आ गया है? रीडिंग करें हम लोग, चलो इसकी हम रीडिंग कर देते हैं। हो गया, हो गया, खत्म कर दिया हमने। जो मैं दस मिनट कह रहा था मेरे ख्याल में दो मिनट में मैंने कर दिया, पांच मिनट हो गए हैं। चले, part of innate host defence, ये इनेट इम्यूनिटी का पार्ट होता है, ठीक है। और ये interferons, interferons इसमें होते हैं, देखिए इंटरफेरॉन अल्फा, इंटरफेरॉन बीटा और interferon gamma with both RNA and DNA viruses. मतलब वायरस आरएनए वाला भी हो सकता है और वायरस, क्योंकि वायरस क्या होता है, वायरस क्या होता है कि वायरस के अंदर उसका जो न्यूक्लियस होता है, बाज दफा कुछ वायरस ऐसे होते हैं जो आरएनए वायरस होते हैं, उनके अंदर आरएनए होता है। कुछ वायरस ऐसे होते हैं उनके अंदर क्या होता है, डीएनए वायरस होता है। तो ये दोनों को इंटरफेयर करेगा। Cells infected with virus वो क्या करते हैं? सिंथेसिस दीज ग्लाइकोप्रोटीन्स, ये वाले ग्लाइकोप्रोटीन्स, ये वाले interferon alpha beta and alpha and beta secrete करेंगे दोनों, which act on the local cells priming them for viral defense by down regulating protein synthesis to resist potential viral replication, ताकि जो वायरस इसके अंदर रेप्लिकेट कर रहा था यहाँ पर वो रेप्लिकेट ना कर सके, क्योंकि वायरस हमारी मशीनरी को इस्तेमाल करता है और खुद क्या करता है, रेप्लिकेट। जब हमारी मशीनरी काम नहीं कर रही, हमने मशीनरी बंद कर दी अपनी, क्या कर लोगे तुम मेरा, हैं? वायरस कहता है क्या कर लोगे तुम मेरा, मैंने अपनी मशीनरी बंद कर दी है। तो वायरस अपनी, अपने खुद तो नहीं बना सकता रेप्लिकेशन, तो रेप्लिकेट नहीं करेगा वायरस, इस तरह हमें इन्फेक्शन नहीं होगा। And by up regulating MHC expression to facilitate recognition of infected cell, MHC class 1 recognize करेगा, रिप्रेजेंट करेगा, CD8 जो है ना एक्टिव हो जाएगा, वो इसकी क्या कर देगा, किलिंग कर देगा। Also play a major role in activating anti tumour immunity, ये यानी जो ट्यूमर्स बने हुए हैं उनके खिलाफ हमने जो इम्यूनिटी बनानी है, वही बात है कैंसर सेल्स की किलिंग में भी ये काम करेगा सेम प्रोसेस के जरिए जैसे वायरस में वो कर रहा है, ठीक है। और इंटरफेरॉन गैमा का आपको पता है कि वो कैसे काम करता है और यहाँ पर वो लिखा हुआ नहीं है, ठीक है। अब आगे देखें अगला क्या है, अगला है हमारे पास इसके क्लिनिकल यूज के इनकी मेडिसिन भी होती है ना interferons की, तो इनकी मेडिसिन को हम कहाँ का यूज करते हैं, क्रोनिक एचबीवी कैपोसी सार्कोमा में, और इसके अलावा हेयरी सेल ल्यूकीमिया में, कैंडोलोमा एक्यूमिनेटम में, रीनल सेल कार्सिनोमा में, मैलिग्नेंट मेलानोमा में, मल्टीपल स्क्लेरोसिस में, क्रोनिक ग्रेनुलोमेटस डिजीज में। देखिए ये क्या डिजीज होती है इनको डिटेल में हम पैथोलॉजी में पढ़ेंगे। अगर अभी एक एक को पढ़ना शुरू हो गए तो इस तरह तो यहाँ पे हम पैथोलॉजी पढ़ रहे हैं फिर, हैं तो वैसे ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये, ये आपका, ये आपका क्लिनिकल यूजेस ना करें तो कोई मसला नहीं है, याद करना चाहते हैं तो कर लें, लेकिन not much important for the USMLE। ये, ये याद कर लें एडवर्स इफेक्ट कि अगर हम ये वाली मेडिसिन लेते हैं interferons तो इनके एडवर्स इफेक्ट यानी साइड इफेक्ट्स क्या क्या आ सकते हैं। पेशेंट को फ्लू लाइक सिम्टम्स होंगी, उसको डिप्रेशन होगा, उसको न्यूट्रोपीनिया हो सकती है, मतलब उसके जो न्यूट्रोफिल्स हैं वो क्या हो जाएंगे, कम हो जाएंगे ब्लड में। मायोपैथी मतलब आपके जो वॉलंटरी मसल्स होते हैं, मायोपैथी क्या होती है कि आपके जितने भी वॉलंटरी मसल्स हैं वो वीक हो जाएंगे, ठीक है, आपके वॉलंटरी मसल्स क्या हो जाएंगे, वीक, और इंटरफेरॉन इंड्यूस्ड ऑटो इम्यूनिटी हो जाएगी, यानी इन, ये इंटरफेरॉन ज्यादा मिकदार में हमारी, हम ले रहे हैं ना इंटरफेरॉन, तो इंटरफेरॉन ज्यादा मिकदार में हमारी बॉडी में हो जाएंगे तो वो प्रोटीन्स की रेगुलेशन को क्या कर देंगे, कम, तो प्रोटीन्स ये नहीं बनेगी तो प्रोटीन्स की डी रेगुलेशन हो, डी डाउन रेगुलेट रेगुलेशन हो जाएगी, तो हमारी बॉडी जब प्रोटीन्स नहीं बनेगी तो ऑफकोर्स ये हमारे लिए क्या है, अच्छी, अच्छी अलामत नहीं है। प्रोटीन्स बनेंगे तो हमारी बॉडी काम करेगी, तो प्रोटीन्स नहीं बनती, एनर्जी नहीं होती, तो इस तरह ऑटो इम्यूनिटी यानी अपनी ही बॉडी के खिलाफ क्या इंटरफेरॉन बन जाएंगे और वो अपनी ही बॉडी को डैमेज करना शुरू कर देंगे। समझ आ गया?
मायोपैथी भी इसी वजह से होगी प्रोटीन की।
मायो प्रोटीन्स डिक्रीज हो जाएंगे तो मायोपैथी भी आपको इसी वजह से हो जाएगी। समझ आ गया है? कोई चीज़ रह गई हो आप लोगों की या कोई क्वेश्चन हो? नहीं है? चलें एक सेकंड बैठे, थोड़ा सा डिस्कस करना है, फिर आप लोग चले जाएगा।